बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं जावेद और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Javed tailor master. दोस्तों, आज हम आपको सिखाएंगे कफ वाले बाजू में प्लेट डालने का तरीका। तो ये बहुत परफेक्ट तरीका है दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखना है और वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें और घंटी वाले बटन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो अब तक बासानी पहुंची रहे। दोस्तों, कफ और चाक पट्टी मैंने पहले से चिपका के रखा हुआ है, तो हमारे पास ये इसके बाजू हैं। तो सबसे पहले हम जो कफ की साइडें हैं वो बंद कर लेंगे, जो ओपन साइडें हैं, खुली साइडें हैं वो बंद कर लेंगे दोनों कफ की। और दोस्तों, हमारे चैनल के ऊपर कटिंग और स्टिचिंग की लातादाद वीडियो हैं और नए देखने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल का विज़िट लाजमी करें और नए सीखने वालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद वीडियो है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो एक्स्ट्रा मार्जिन मैंने कट कर लिया है, उसके बाद मैं मैंने उसको सीधा किया है। तो दूसरे कफ को भी सेम इसी तरह मैं करूँगा, उसकी भी मैंने दूसरी साइड भी बंद कर लूँगा और इसका भी सेम उसी तरह एक्स्ट्रा मार्जिन मैं कट कर लूँगा। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें और दोस्तों लाइक भी किया करें। सबसे पहले मैंने इस, एक, एक बाजू उठाया है, उसकी मैंने मैनी बना ली। अभी दूसरा बाजू दूसरी साइड से शुरू करूँगा मैं। दोस्तों, वीडियो को स्किप किए बगैर देखें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। और दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहें। दोस्तों, ये चाक पट्टी है तो मैं इसका आधे पाँव का मार्जिन लेके जाऊंगा।
दोस्तों, सिलाई का ख्याल रखना है, सिलाई बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और उसके जो नोकें उसके ऊपर भी सिलाई बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। दोस्तों, सिलाई के काम पे थोड़ी सी मेहनत है, अगर बंदा कर ले तो पूरी ज़िंदगी बैठ के खा सकता है, तो इसलिए मेहनत किया करें। दोस्तों, मैंने एक इसकी चाक पट्टी लगा ली है और अभी दूसरी आपके सामने शुरू करूँगा। ठीक उसी तरह, सेम उसी तरह मैंने दूसरी भी लगानी है। इसके ठोके का भी ख़ास ख्याल रखना है आपने, वो दो एक जैसा होना चाहिए, दोनों चाक पट्टी का ठोका एक ही जितना होना चाहिए। दोस्तों, आधे पाँव का मार्जिन छोड़ के आपने सिलाई लगानी है। तो दोस्तों, बाजू की कटिंग की वीडियो मेरे चैनल पे पहले अपलोड मैंने की हुई है। दोस्तों, उसका विचार लाजमी करें कि प्लेट वाले बाजू को हम उसकी मोरी कितनी रखेंगे और जिसके अंदर हमने प्लेट नहीं डालनी उसकी कितनी रखनी है, उसके मुताबिक मैंने पहले अपलोड की हुई है वीडियो, तो उनका विज़िट भी लाजमी किया करें। दोस्तों, कटिंग का तरीका मैंने बहुत आसान डाला हुआ है यूट्यूब के ऊपर, तो कटिंग की वीडियो लाजमी देखा करें।
तो कफ के मैंने निशान लगा लिए आपके सामने। तो जो मैंने निशान लगाए हैं, तीन, एक दरमियान में और दो साइड पे तो जो साइड पे उन, उसकी अंदर वाली साइड पे हमने प्लेट डालनी। ये भी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ, कुछ इस तरह। दोस्तों ये साइड साइड से जो कफ की साइड से होठ से निकलते हैं, इसको, इसका ख्याल रखना, इसको नहीं निकलने देना। जो नीचे वाला कपड़ा उसको थोड़ा सा तुड़क के रखना है, अपने हाथ में रखना है। तो अभी जो ये निशान आ रहा है ये वाला, इसके अंदर वाली साइड पे मैं प्लेट डालूँगा, इस साइड पे, यहाँ पे दरमियान वाला निशान है। सेम इसी तरह आपने भी करना है। ये दूसरा प्लेट है, वो भी मैंने निशान के अंदर वाली साइड पे किया है। दोस्तों ये कफ एक मैंने लगा लिया है, अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये मैंने इस निशान के अंदर प्लेटें डाली हैं इस कफ की, ये अंदर वाली साइड है तो ये भी अंदर मैंने डाली हुई है। इसी तरह आपने भी निशान लगा के उसकी प्लेटें अंदर डालनी। दोस्तों कफ के अंदर प्लेट डालने के और भी तरीके हैं, तो इंशाल्लाह मुख्तलिफ़ तरीके से प्लेट डालने के तरीके आपको सिखाएंगे। कटिंग के मुख्तलिफ़ तरीके से कटिंग की वीडियो अपलोड होगी, स्टिचिंग की।
सेम उसी तरह दूसरे को भी हमने। इसका भी उसी तरह जो मैं निशान लगाया कफ के ऊपर, उसके अंदर वाली साइड पे प्लेट आएगा, यहाँ पे। काफ़ी दोस्त प्लेट सिलाई के साथ लगा देते हैं तो प्लेट अंदर वाली साइड पे होना चाहिए। दोस्तों वीडियो को फुल वॉच किया करें। काफ़ी दोस्त हैं एक आधा मिनट देख के उसके बाद स्किप कर देते हैं, तो उसमें दोस्तों का भी नहीं फ़ायदा और हमारा भी कोई फ़ायदा नहीं है। तो वीडियो बनाना आसान नहीं है, वीडियो के ऊपर काफ़ी टाइम लगता है। एक वीडियो के ऊपर एक एक दिन लग जाता है उसको बनाना, एडिटिंग करना, अपलोड करना, काफ़ी मेहनत होती है। तो सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को पूरा वॉच किया करें ताकि हमारा भी फ़ायदा हो और आपका भी फ़ायदा हो। अस्सलाम वालेकुम।